पेरट रखावा मामा जी ने और ये दूसरे मामा जी के घरें उनके बहु हैं भावी जी मेरी बहुत इजित करते हैं मेरी बहुत ज़्यादा जिसमें इनके घर में गई एकदम से पहले तो चाय पनाने लगे जोके मेरा मन भी नहीं था चाय को बहुत साल बाद गए हैं में इनके घर में बहुत प्यारी तो इनके किचिन थी ये हमेशा ऐसे ही सुरू से ही बहुत अच्छा से जाकर रखते हैं किचिन भी कमरा भी और बच्पन में इनके पास बहुत रहा करती थी जब स्कूल से हमानको छूटी होती थी बहुत अच्छा सुजाया वाइन उने घर आपको कैसा लगा ये इनका एक कमरा ये वला था और ये रसिंग टेवल बहुत अच्छा घर है इनका बहुत अच्छा और मैं दूआ करते हूं कि हमेशा इनका घर ज्यादा से ज्यादा ऐसे ही सुजावटों से बना रहे हैं हमेशा इनके घर में खुशिया बनी रहे हैं और आप बताना कि आपको कैसा लगा यह बाहर वाल वाल कमराइन का यह पर बैडल लगाया वा था और दीवारों पर बहुत अच्छा से सिजावट की थी भूले शंकर को देखो कैसे से इनको नंदी के साथ कैसे से पैंटिंग की हुआ है थी थी इनके घर में एक छोटा सा बेबी भी है वो दूसरे वाले कमरे में सुवावा था जो भाबीजी एंका पोता तो मैं दूसरे कमरे में नहीं गई फिने तो उनकी उस बच्चे की नेंद डिश्टर्प हो जाता है फिर अच्छा नहीं लगता है ऐसे नेंद ख है और यह दूसरे वाले जो मामा जी थी मेरे उनके बेटे का कमरा है आप जरूर बताना कि आपको कैसा लगान का घर घर भीिड़दा ज्य रहाटा है झाम बाले जो जो झाई हम झाई है ङलाताना है ज़से और जय हाटखा तो हैं यहीं जल जली फो से जone बाले जव फिना फिने उनको कैसा पγपना है जाता है यह भावी जी की ममी पापा है और यह भाई और भावी जिनका यह कमरा दिखा रही हूं और इनकी गोड़िया बहुत अच्छा सजाया उथा नोने अपना घर यह वारा दूसरे वाला कमरा इनका यह भी इनने बहुत अच्छा सजाया वा था इन रियादों को में समेट के रखना चाहती हूं और यह इनकी कीचेने भावी जी यहां पर ना काम कर रहे थे बहुत सर मा रहे थे कि वीडियो में नहीं सामने नहीं आना तो आप सभी प्लीज मुझे बताना कि आपको मेरे मामा जी की कीचेने और घर कैसा लगा यह दूसरे वाले भी आए हमारे जिनके घर में गई थी जो मामा जी हमारे रेनी उनकी बेटे की कीचेने और इसको क्या बोलते हैं मुझे समझे नहीं आता यह हुका है यह इस जावड के लिए रखावा शायद हुका ही बोलते हैं और यह पेरेट भी रखावा इन्होंने जब हम बापसी में आ रहे थे तो रास्ते में दिखो गाये की बांदी भी थी बाहर जब हम इजर से गए थे तो नहीं थी है और फिर जब हम आये तो हमारे से सड़क पार नहीं की जा रही थी बहुत ट्रैफिक था बहुत ज़्यदा फिर वहां पर ऐसे खड़े ओके में वीडियो बनाई थी फिलीश बताना कि आपको वीडियो कैसे लगी थैंक्यू समय सभी स्पोर्ट करना मुझे और लाइक करना और शेयर करना जरूर हम बस कवेट कर रहे थे हैं यहां पर कि अधिक कर्मी बहुत लगदी इस तो यहां मार्केट में आकर हम आइसक्रीम खा रहे थे कि अधिक कर लोग दा कर लो ग्योतta…